अरबी की अगर सब्जी आप बनाते हैं या फिर सूखे वाली recipe बनाते हैं और वो टेस्ट नहीं आ पाता है ना, तो आप ये मटर के जो फेंकने वाले छिलके होते हैं ना, उसे डाल के आप इसे टेस्टी बना सकते हैं। तो इसे कैसे यूज करना है अब चलिए मैं वो तरीका बताती हूँ। तो सबसे पहले आपको लेना है अरबी, और अरबी आपको कैसे लेना है चलिए वो भी मैं अब दिखाने वाली हूँ। तो अरबी बिल्कुल ही क्लीन वाले लेने चाहिए आपको। अगर थोड़े थोड़े रुखड़े वाले लेंगे ना तो इसमें खराश होने लगती है, इसलिए कोशिश करें कि आपको थोड़े से क्लीन वाले अरबी लेने हैं। और इसे आपको सबसे पहले उबालना है। और उबालना कैसे है, तो इसे उबालने के लिए जब देना है ना तो मटर के छिलके आपको उसी में डाल देने हैं। उसके बाद इसे अच्छी तरह से उबाल लेना है। इससे क्या हो जाएगी, एक प्रॉब्लम होगी कि जो खराश वाली होती है ना, जो खुजली होती है अरबी खाने से, वो खत्म हो जाएगी। अगर कोई भी अरबी लेते हैं तो वही इस्तेमाल करना है, या फिर आप जिमीकंद की भी सब्जी बनाते हैं तो वैसे ही करना है। और सभी को अच्छी तरह से छील लेना है। और छीलने के बाद क्या करना है, मैं अच्छी तरह से इसे लंबे लंबे आकार में कट कर रही हूँ। अगर आपको भी अगर लंबे साइज को पसंद है तो आप कर सकते हैं, गोल साइज पसंद है तो आप गोल भी शेप में इसे काट सकते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से कट कर दिया है। और इधर मैंने गैस में एक हल्की सी एक कढ़ाई चढ़ा दी है गैस के पैन में, और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है तेल। और इसमें टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाला है इसमें जीरा, सरसों और अजवाइन। अजवाइन डालना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि अरबी थोड़ी सी हार्ड होती है, पचने में टाइम लगता है, तो इसीलिए अजवाइन जरूर डालिए। उसके बाद मैंने दो हरी मिर्च डाल दी है और अरबी देखिए पाँच से छः मैंने अरबी कट्स कर लिए हैं और फिर मैंने उसे डाल दिया है। और फिर क्या करना है, लगातार आपको चलाते रहना है। लगातार चलाएंगे तो क्या होगा, एक क्रिस्पीनेस सी भर जाएगी, एक एक जो लेयर होती है, एक परत होती है ना क्रिस्पीपन की, वो अच्छी तरह से कोट हो जाएगी। तो लगभग आपको दो से तीन मिनट में ये काम होने वाला है। बहुत ही ईजी recipe है, बहुत ही जल्दी भी बन जाती है। उसके बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक, और नमक डालने के बाद आपको हल्दी डाल देना ताकि इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आए। इसे और भी टेस्टी मैं बनाने वाली हूँ। एक चीज़ मैं अगर आप भी बनाते हैं और वो चीज़ नहीं डालते हैं ना, तो वो चीज़ डाल के बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो वो भी मैं अब तरीका बताने वाली हूँ। मैंने इसे अभी क्या ऐसा डाला है जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ने वाला है। तो ये देखिए हल्दी और नमक डाल दिया है और अच्छी तरह से मैं भून रही हूँ। Bina lahsun pyaj की मैं इस अरबी को बनाने वाली हूँ, तो भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब चलिए वो तरीका मैं बताती हूँ जिससे ये अरबी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आपको डाल देना है एक चम्मच भर के बेसन। ये देखिए पाँच से छः मेरे अरबी थे, उसमें मैंने एक चम्मच छोटे चम्मच से भर के डाल दिया है बेसन, जिससे इसका टेस्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर कभी भी आपने इस तरीके से इस्तेमाल नहीं किया है ना बेसन का, तो ज़रूर करिए। और बेसन को बहुत ही अच्छी तरह से भून लेना है। अब भूनना लगभग एक से दो मिनट में ही हो जाएगा आपका। उसके बाद आपको डालना है थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। ये देखिए बहुत ही कम डाला है। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर तीखा के अनुसार आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने डाला धनिया का पाउडर और थोड़ा सा आपको डाल देना है जीरा का पाउडर। और अच्छी तरह से फिर से आपको वही काम करना है, मिक्स करना है। और उससे पहले आपको डाल देना है थोड़ा सा, ये देखिए आमचूर का पाउडर मैंने डाला है। इससे क्या हो जाएगा, जो ये अरबी बनेगी ना, बहुत ही अच्छा सा बैलेंस बन जाता है आमचूर पाउडर डालने के कारण। और नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं, इससे भी इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। और जो थोड़ी मोड़ी कसर बच जाती है ना खराश वाली, वो भी खत्म हो जाती है, इतनी ये टेस्टी बनती है। और ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने मिला दिया है और बहुत ही अच्छी सी महक आ रही है।
और आप कोई कह भी नहीं सकता है कि इसे मैंने Bina lahsun pyaj के बनाई है। तो ये देखिए बहुत ही कम समय में tasty arbi ki sabji हमारी या फिर सूखे अरबी की सब्जी आप कह लीजिए, तो ये कम नहीं होगा, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार अगर नहीं बनाया है तो इस तरीके से बना के देखिए। और मैंने एक मसूर दाल में अरबी कैसे बनाते हैं ना, वो भी तरीका मैं उन्हें बता चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा तो उसमें भर भर के कमेंट आ रहे हैं, जाके ज़रूर देखिए।